अब सिर्फ एक दिन बचा रह गया है। ICC बिश्वकप 2019 में हर कोई बड़े एस्कोर बनाने की भविस्वानी कर रहा है। पाच बड़े मुकाबले खेलने वाले खिलाडियों से रूबरू करवा रहे हैं। मार्टिन गप्टेल न्यूजीलेंड के हैं सबसे बड़ी पारी खेलने का रिकोर न्यूजीलेंड के ओपनर मार्टिन गप्टेल के नाम ICC बिश्वकप में है। 21 मार्च 2015 को वेलिंग्टन के मार्टिन गप्टल ने वेस्ट इंडिज के खिलाब 163 गिंडों में 24 चवको तथा 11 छकों की सहायता से नबाद पारी खेली थी। किसी भी बल्लेबाज का ये बिश्वकप में सर्वोच एस्कोर होने के साथ साथ न्यूजीलेंड के लिए सबसे बड़ा एस्कोर है। क्रिस गेल की बात करेंगे जो कि वेस्ट इंडिज से हैं। बिश्वकप में दूसरी बड़ी पारी खेलने का रिकॉर्ड वेस्ट इंडिज के ओपिनर क्रिस गेल के नाम है। साथ अफरीका के खिलाडी गैरी क्रस्टन की तीसरी बड़ी पारी खेलने का रिकॉर्ड विश्वकप में साथ अफरीका के ओपेनर गैरी क्रस्टन के नाम है। जिन्होंने 1996 के विश्वकप टूर्नामेंट में रावल पिंडी में UAE के खिलाप नाबाद 188 रन की पारी खेली थी। इस मैच में उन्होंने 169 गेंडों में 134 तथा 4 छक्के लगाये थे। जबकि यह स्कूर अब आज तक साथ अफरीका के लिए वन डे किर्केट मैच में सर्वोच्य स्कूर बना हुआ है। वहीं अगर बात करें भारत की तो सौरफ गांगुली की बात करेंगे। बिश्व कप में सर्वोच्य खेलने वाले खिलाडियों में भार्टिये टीम के दिगज और महान खिलाडी सौरफ गांगुली का नाम भी सम्मिलित है। 1999 बिश्व कप में सौरफ गांगुली ने टांटन में 26 मैच को सिरलंका के खिलाब 158 गेंदो पर 174 और 7 छक्के की सहायता से 183 रन की जवर्जस्त पारी खेली थी। किसी भी भारतिये बल्ले बाज का या बिश्व कप के मैचों में सबसे बड़ा स्कोर है। वहीं वेस्ट इंडिज से वीबियन रिचर्ट्स की हम बात करेंगे बिश्व कप टूर्णामेंट में सबसे बड़ी पारी खेलने वाले पाचवे नमबर पर वेस्ट इंडिज के इस दिगज खिलारी वीबियन रिचर्ट्स है। 187 के विश्व कप मैचों में वीबियन रिचर्ट्स ने कराची में 13 अक्टूबर को सिरलंका के खिलाब 125 गेंदों पर सोरह चौके और साथ छकों की मदद से 181 रन बनाये थे। इन सब के अलावा टॉप 10 में डेविड वाडनर 178 रन, कपिल देव 175 नबाग रह चुके हैं, बिरेंदर सहबाग 175, क्रेग बिसाट 172 ये भी नबाद रह चुके हैं और ग्लेन टर्नर 171 पर नबाद रह चुके हैं। ये सारे खिलाडी सामिल हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सेर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथी बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। धन्यबाग।